खरकोन शेहर के मांगरो रोड इस्तित विध्यानगर और गोरिधाम में चोरों ने सूने मकानों के निशाना बनाया है चोरों ने विध्यानगर में दिन दहारे महच आदे घंटे के लिए घर से बाहर गए परिवार की गेर मुझूदगी में करीब चार लाग से अधिक के आभुशनों पर हाज साप कर दिया बदमाशों न ताला तोलकर अंदर प्रवेश किया और नगदी सहीत आभुशन लेकर फरार हो गए आसपास के लोगों को कहना है कि वारदात के समय एक कबारी आया था जानकरी केनुसार विध्यानगर में विजे सोने की घर चोरी हुई है उनकी पत्नी रागीनी ने बताया कि वा दोपर में घर पर ताला लगा कर बीमार बेटी को डॉक्टर को दिखाने गई थी लोटने पर देखा तो ताला तुटा हुआ था और दरवाजा खुला हुआ था अंदर पहुचे तो सामान विख्रा हुआ था गोद्रेज अलमारी भी खुली मिली करीब चाल लाख रुपिये के सोने चांदी के आबुशन वायफ हो गए है फिंगर्पिंट एक्सपर्ट टीम ने सबू जुटाए है उदर गोरी धाम में सेवा निवरत स्वास्त कर्मचारी भरत्चन जोशी के सूने मकान में चोरी हो गई वह पतनी के साथ गुजराज इलाज के लिए गए थे दर में क्या चोरी हुआ या उनके लोटने पर ही पता चल सकेगा पुलीस जाइट में जूट गई है बीरो रिपोर्ट खरगॉन हम कल करीब तीन से चार बजे के बीच में हम डाक्टर को बच्ची को दिखाने गये थे दात के डाक्टर देवडाजी को और वहां से वापस आये उस बीच हमको इताला टूटा हुआ मिला और अंदर जाके देखा तो अलमारी हमारे खुले थी और सामान ज्वेलरी चांदी क कि और सुने की और कुछ केस पड़ावा था हूं ले जाए करें लगबागर दाई से तिन साड़े तिन लाग के करीब है कि शक्लित बता रहा हूं पहले आस तक किसा सुनने में नहीं आए कि हैं इलाके में चोड़ी हुई उपर मकान मालिक काम चल रहा है ठेकेदार हो बोला लोगों ने और कारिगरों और करवाई होगी या फिर वह इंवाल हो सकते बस लगा रहा है अपन किसी का नाम ले नहीं सकते हैं वह तो पुलिस जो भी करें वह शानबिन में जो भी सामने आए रिपोर्ट करिए पुलिस में यहां भी आया थे फिंगर फिंट वगेरा सब ले गए पुलिस वाले पंचनामा बना के ले गए हैं और में भी कल रिपोर्ट भी एक फायर रक्त दर्च गरवा के लिए हैं इसके बाद उसी टाइम में जब यहां इन्वेस्टिकेसन चल रही हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे डेल आइकोन को दबाना बिल्कुल भीना पुले